कि एसेम के सभी दोस्तों एवं भारत के नागरेकों के लिए मेरा छोटा ससंदेश है बर्तमान में कोविद-19 के दूसरी वेव अत्यान भयानत रोपने वाप्रसाई है इससे बचने का बेतर तरीका है आप ट्रिपल लेयर मार्स का प्ठयान रखे हाथ को सेनिटाइस करते रह और अकारण आख नाख कान पेहाथ में लगए इसके अलावा डिस्टन्स के नियमों का पालन करें ये तीन बहतर तरीके करोना से बचाओं में मदद करेंगे सरकार ने वेक्सिनेशन का काम किया जिन लोगों को वेक्सिन का फर्स्ट स्लोट लग गया है और अभी दूसरा नहीं लगा है वो दूसरी स्लोट को दूसरी डोस ले ले और वेक्सिनेशन के दो स्लोट जिनको लग चुके हैं उनको यदि करोना हो भी रहा है उसका माइल्ड इफॉक्ट पड़ रहा है तो किसी न किसी हद तक वेक्सिन कारगर है यह इम्यूनिटी वढ़ाने में मदद कर रही है लेकिन हम लोग कुछ हद तक लापरवा भी हो गए थे लोग भूल गए कि करोना भी खत्म नहीं हुआ है बाहर क्राउट दिखने लगी लोग शादी विवाग भीड के साथ समारोग करने लगे यह भी एक कारण है करोना के बढ़ने का तो हम सब की जिम्मेदारी है इससे बचने के लिए मास्क का प्रियोग करें जब घर से बाहर निकले तो डवल मास्क लगाएं घर में भी जहां तक संबह हो मास्क लगाएं और परिवार में अपस में भी डिस्टन्स के नियमों का पालन करें बाहर निकलने के सोशल डिस्टन्सिंग को पालन करें आशक्ता होने पर ही बाहर निकले अनावश्यक रूप से बाहर न जाएं हर नागरिक लॉक्डाउन के नियमों का खुद ही पालन करें इस जंग को जीतने के लिए हमें सभी नागरिकों की जिम्मेदारी है कि वो जो भी गाइड लाइन सरक्वार दोरा दी जा रही है उसको पालन करें जो भी चीजे बचाओ के रास्ते बताय जा रहे हैं उनको पालन करें हम इस जंग को जरूर जीतेंगे लापरवाही ना करें स्यम्म को सुरक्षित रखें जय हिंदे